Hello friends, Kaveer's Kitchen में आज हम बना रहे हैं rawa idli, बहुत सारी वेजिटेबल्स वाली। और जिन्होंने अभी अभी नया microwave ख़रीदा है और उन्हें समझ में नहीं आ रहा है इसमें कौन सी रेसिपी बनाएं, तो ये वीडियो ज़रूर देखिए। हम ये rawa idli idli microwave में बनाएंगे। अगर आपके पास microwave नहीं है तो आप इसे साधारण इडली के सांचे में भी बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए एक चौथाई कप दही लेंगे, बारीक वाला सूजी और पानी। इसे हम अच्छे से सारा मिक्स कर लेंगे और फिर डालेंगे इसमें नमक स्वाद अनुसार और मटर डालेंगे। अब बारीक कटी हुई प्याज, ग्रेटेड गाजर, कटी हुई धनिया पत्ती और हरी मिर्च, थोड़ा सा जीरा पाउडर आधा चम्मच, थोड़ा सा हमने काला नमक डाला है, चाट मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला। तो ये सब मसाले जो हैं अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और मसाले के बिना आप सिर्फ वेजिटेबल और नमक बस डाल के बना सकते हैं, अगर ये सब मसाले नहीं डालना चाहते हैं तो। तो इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम और रेस्ट करने देंगे लगभग 10 मिनट। तो 10 मिनट बाद देखेंगे कि सब्जियों ने पानी कितना छोड़ा है, तो फिर भी ये अभी भी गाढ़ा है, तो इसमें और पानी मिलाकर हम इसे पतला कर लेंगे। बैटर को थोड़ा पतला होना ज़रूरी है, तो इसे हम पानी डालकर पतला कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच बेकिंग सोडा और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और इसमें दही डालना ज़रूरी है क्योंकि बेकिंग सोडा हमने डाला है तो उसके लिए दही बहुत ज़रूरी है डालना। अब इस बैटर को आप इडली के सांचे में रखिए। तेल मैंने नहीं लगाया है, आपको लगाना है तो थोड़ा सा लगा सकते हैं, क्योंकि ये नहीं भी लगाएंगे तो भी चिपकेगी नहीं। तो बैटर रख लीजिए और जो स्टै-, कंटेनर है उस पर हमने एक कप करीब पानी रखा है और उसके ऊपर इडली का स्टैंड एक, एक के ऊपर एक रखिए, ढक दीजिए और microwave में रखिए। तो आठ इडली का है मेरे पास, शायद आठ इडली का ही होता है। इसे ढककर बंद कीजिए। अब आप इसे microwave मोड पे हाई टेम्परेचर पे चार से पाँच मिनट सेट कीजिए और फिर इसे पकने दीजिए, क्योंकि मेरा जो microwave है वो एलजी का है और इसमें अलग से लो कैलोरी का सिस्टम दिया हुआ, मतलब बहुत सारे वेजिटेबल का इसमें फिक्स एक दिया हुआ है। तो इसमें एच पी फिफ्टीन है इसका कोड, वो करके और आठ इडली हम बना रहे हैं तो वो सेट करके स्टार्ट कर देंगे। लेकिन स्टार्ट करने के बाद देखिए आठ मिनट आ रहा है, तो आठ मिनट बहुत ज़्यादा होता है इडली पकने के लिए, तो हम इसे टाइम को हम कम कर देंगे और चार मिनट कर देंगे या फिर पाँच मिनट कर देंगे। तो कम करके और फिर पकने देंगे। तो इसे आराम से पकने दीजिए और जैसे ही बंद हो जाता है इसे बंद करके बटन और फिर इसे हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद याद रखिएगा कि इसे तुरंत मत खोलिएगा। इसको निकालने के बाद लगभग एक मिनट आप ऐसे ही ढके हुए रहने दीजिए, क्योंकि microwave में जो भी चीज़ पकती है तो वो निकालने के बाद भी अंदर से पकती रहती है। तो आप एक मिनट ऐसे ही रहने दें, फिर उसके बाद खोलें। तो देखिए कितने बढ़िया तरीके से इडली बनकर तैयार हो गई है हमारी। इसी तरीके से आप सारी इडली बनाकर तैयार कर सकते हैं। और इसे मैं निकाल लेती हूँ। तो देखिए मैंने तेल नहीं भी लगाया है, फिर भी आराम से निकल रही है।
अब क्योंकि मैंने microwave में ये इडली बनाई है तो आप ये बहाना मत करिएगा कि मेरे पास microwave नहीं है तो मैं इसे स्किप कर देती हूँ इस वीडियो को। तो इस वीडियो को आप स्किप मत कीजिए क्योंकि आप इसे गैस में भी पका सकते हैं। नॉर्मल जो आपके पास एल्यूमिनियम या फिर स्टील का जो सांचा होता है इडली का, उसमें भी आप गैस में पकाइए, ज़रूर बनाइए। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। और आप इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए सांभर के साथ या मूंगफली की चटनी या नारियल की चटनी के साथ। देखने के लिए धन्यवाद।